वेल्कम इन चैनल जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हम लोग यह वीडियो सिरीज क्लास 10 पर स्टूडिंस के लिए बेसिकली बना रहे हैं तो लास्ट वीडियो का वैने सिर्फूलेटरी सिस्टम को डिस्कूस किया था इस वीडियो लेक्षर में आपको बहुत ही बेसिकली बाले हैं इस वीडियो में इस वीडियो में यह जानेंगे कि एक्स्क्रीशन होता क्या है कौन-कौन से बॉडि के पार्ट से जो एक्स्क्रीशन के लिए रस्कॉंसिबल तो स्टार्ट करते हैं हम लोग एक्स्क्रीशन की डेफिनिशन से सबसे पहले हमें यह जानने जरूरी है वाट इस एक्स्क्रीशन का मतलब क्या होता है तो आपको में बता दो स्टूरेंट्स की बहुत भी बेसिक इंपोर्ट प्रॉसस है और जो की बहुत जरूरी है रिमूवल उफ मेताबोलिक वेस्ट के लिए आप ऐसा कह सकते हैं रिमुवल उप मेटाबोलिक वेस्ट फ्रॉम दाबॉड रिमुवल उप मेटाबोलिक वेस्ट वाम दाबॉड जितना में हमारा मेटाबोलिक वेस्ट है जादा तर मेटाबोलिक वेस्ट करें तो वह कैसा होगा नाइप्रोजिनस सब्स्टेंस नाइप्रोजिनस सबस्टेंस यू किन राइट इस पॉइंट इस वेरी इंपॉर्टेंट जो हमारा मेटाबोलिक वेस्ट होगा वो किस फॉम में होगा नाइप्रोजिनस सब्स्टेंस के फॉम में होगा और उसको हम लोग प्रेडियूस करते हैं बाइदा ब्रेकिंग ऑफ अमाइनोएसेट तो जो फूद हम लोग डाइजिस्ट होता है फिर हमारा बलड उसको अब्सॉर्ब करता है और हमारी पूरी बोडी में डिस्ट्रिब्यूट होता है जब यह एब्सॉर्ब फूड ब्रेक्टाउन होगा टिशू में तो बहुत सब्स्टेंस प्रेडियूस होंगे और जिनकों की रिमूफ किया जाता है और यह हमारे लिए फैटल भी हो सकते हैं मेंस्ट पॉसिंग भी हो सकते हैं अगर इनका कंसेंट्रेशन बहुत ज्यादा हो जाता है तो हम ऐसा कह सकते हैं जब पॉकसिसिटे को रोपने के लिए यह काटल ना हो इसलिए यह एक्सक्रीशन को जाना बहुत जरूरी हो इसलिए उमारी ब्याष्टे है बॉसरा इंपरेंट नाम है ओस्मोरेगोलेशन जब भी आ जो भी बून सकते हैं तो नहीं बहुत सकते हैं क्योंकि Osmo Regulation और Expression दोनों ही टर्म्स बहुत इंपोर्टेंट प्रोसेस हैं जिसकी वज़े से हमारी बॉडी में जो इंटर्नल इंवार्मेंट है ब्लड का वो कॉंस्टेंट और सेल्स जो हैं continuous change हो रहे हैं इंदा बॉडी तो Osmo Regulation का बेसिक मतलब क्या आता है वाट इसा प्रोसेस है जिसके तुरू बाइच वाटर कंटेंट जो मारा वाटर का कंटेंट है см met control up aumento that Yok कि हम लोग क्या करते हैं इना है स्टूंट सेपर उस्मोर ईगुलेशन में एक यह एसा प्रोसस्ता से जिसकी बज़न एंग का कंसिंटेंट है उसको लुक रिगूली कर सकते हैं, तो इसकी वज़े से ही हमारा जो ब्लड है उसका उस्मोटिक प्रेशर, by the process of osmo regulation only, उसमोटिक प्रेशर ओफ ब्लड is kept constant. आप यह point भी यह पर mark कर लें, बहुत इंपोर्टिन प्रेशर और जो आपको memorize करना हैं, students. आप बात करते हैं कि जो एक्स्क्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन दोनों टर्म दोनों ही प्रोसेस इंटरकनेक्टेड नो डाउट और यह साइब राइसाइड हमारी बॉड़ी में हुँ जितने भी हायर वर्टीब्रेट से चलना है काम लोग व्यूमें बींग्स की बात करें तो किड्नी दोनों ही फंक्शन को पर्फॉम करेगी एक्स्क्रीशन भी और ऑस्मो रेगुलेशन भी करेगी और शिस्टम विच इस रस्कॉंसिबल पॉर इस पंक्शन इस नोन अज एक्स्क्रीशन भी बोल दिए तो चलिए सुडेंट अब हम लोग यह जान लेते हैं कि human एक्स्क्रीटरी सिस्टम में कौन-कौन से ऐसे पार्ट्स हैं जिनके तुरू एक्स्क्रीशन पॉसिबल हो पाता है पॉस्क्रीशन गौन सी अपॉस्क्रीशन विच्रिशनिंग टीन अब छोड्स पॉसिबल अच्छी एक्स्क्रीशन पॉस्क्रीशन टीशन को बॉसंद है गॉह जांगी इस पार्ट्स हैं काहिए तो यह कुछ बेसिक्स थी अब हम आपको यह भी बता देते हैं किस तरीके से एक्सुरीट करती हैं तो मैं आपको एक लाइन वी बता दूँ किस सारे सार्थ हैं वाटर इंको एक्सुरीट करती हैं सुषॉयट ग्लैंड्स और उसिप्राष को सिप्रीट करैंगे लंख मारा ॡमूasion करते हैं जैसे कि तरही अचली को युछ विवारन भग उनक्राष दूए कि आनeden को सिट्वेश्प्री दीच करेंगे को इस द्हसे कि नाघ्सितने करते हैं तो यह बनते हैं और इनी बाइल पिग्मेंट को पोर के रहता है ड्यूडिनम में एज पार्ट ऑफ बाइल एंड या रिमोड एलॉंग विदा की और आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात में बता दें वाले हैं कि लिवर है वहां पे ही यूरिया बनती है यूरिया साइकल ल पॉस्मोरेगोलेटरी और गेंभी बोल देते हैं क्योंकि यह कैमिकल कंपोजिशन आप ब्लड को मेंटेन करती है और यह विल फॉन है पार्ट ऑफ यूरियनरी सिस्टम इन वर्टिप्रेट्स अमनों के एक्स्रेटरी सिस्टम का डिटेल उसके क्या पार्ट से यह हमारा ल